गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ये हमारा हिंदी का सेकंड वीडियो है, दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने Madhuban Hindi term first first term का पाठ एक पाठ एक हमारा था आया वसंत। आया वसंत की व्याख्या हमने पढ़ी थी। इसमें हमने देखा था कि कवि वसंत ऋतु के बारे में हमें क्या बता रहा है, वसंत ऋतु में कैसा मौसम हो जाता है, आसपास का वातावरण कैसा हो जाता है, हमने इस कविता के द्वारा वसंत ऋतु के बारे में जाना था। इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगी कि आपको आपका राइटिंग वर्क लिखने का काम कैसे करना है। तो देखिए, लिखने के लिए आपको दो लाइन की कॉपी, ठीक है, टू लाइन की कॉपी जो होती है वो ही यूज़ करना है, उसी का प्रयोग करना है, ठीक है। आप देखेंगे आपकी जो बुक है, आपकी बुक में ये देखिए page number ten, page number ten पे शब्दार्थ हैं, ठीक है। पेज नंबर टेन पर शब्दार्थ आपको दे रखे हैं। इन शब्दार्थों को आपको अपनी कॉपी में सबसे पहले लिखना है। कैसे लिखेंगे वो मैं आपको समझा रही हूँ। देखिए, ये आपकी टू लाइन की कॉपी है। इसमें सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे डेट डालना है, ठीक है। जैसे आज की डेट है twenty four zero six two thousand twenty one, ठीक है। यहाँ पर आपको डेट डालना है। उसके बाद आपका जो पेज है इसके बीच में सबसे ऊपर टॉप पर यहाँ रेड लाइन के ऊपर आपको यहाँ पर क्या लिखना है, हेडिंग डालनी है, पाठ का नाम लिखना है। तो हम लिखेंगे पाठ एक आया वसंत, ठीक है, पाठ एक आया वसंत। ये लिखने के बाद जो दो लाइन आपको दे रखी हुई है, यहाँ पर आप लिखेंगे शब्दार्थ, शब्दार्थ, ठीक है। शब्दार्थ हेडिंग डालने के बाद नेक्स्ट लाइन में आप लिखेंगे, दो पार्टीशन कर लेंगे। यहाँ पे एक पार्टीशन में लेफ्ट हैंड साइड पे आप लिखेंगे शब्द और राइट हैंड साइड पे आप लिखेंगे अर्थ, ठीक है। जो शब्द आपको बुक में दे रखे हैं वो आप इस साइड लिखेंगे और उनके अर्थ, उनका जो भी अर्थ होगा वो आपको इस साइड लिखना है, ठीक है। यहाँ पे हमने लिखा शब्द, यहाँ हमने लिखा अर्थ। आप बीच में एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे जिससे कि आपका पेज और आपका राइटिंग वर्क सुंदर दिखेगा। जैसे कि फर्स्ट वर्ड है, पहला शब्द है अनंत, अनंत।
अनंत का मतलब क्या होता है? अनंत का अर्थ होता है जिसका अंत न हो, जिसका अंत न हो, अनंत। ठीक है, पहला शब्द यहाँ लिखेंगे और उसका अर्थ यहाँ लिखेंगे। नेक्स्ट शब्द देखिए, बाउरे। बाउरे। बाउरे का अर्थ होता है आम की मंजरी। आम की मंजरी। मंजरी का मतलब होता है केरियाँ। बाउरे मतलब आम की मंजरी। दूसरा शब्द देखेंगे, पतझड़। पतझड़। पतझड़ का अर्थ होता है पेड़ से पत्तियों के गिरने का मौसम। पेड़ से पत्तियों के गिरने का मौसम। ठीक है, दूसरा शब्द है सुगंध। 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 सुगंध का अर्थ होता है खुशबू। खुशबू। ठीक है, इस तरह से लिखेंगे। आगे शब्द है पवन। पवन। पवन का अर्थ होता है हवा। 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 आखिरी शब्द है दिगंत। दिगंत। दिगंत का अर्थ होता है दिशा का अंत। या यहाँ पर हमको दो अर्थ दे रखे हैं तो हम दोनों अर्थ लिखेंगे। जो भी आपको अच्छे से याद हो जाता है वो आप याद करेंगे। दिशा का अंत या एक ऑब्लिक लगा देंगे यहाँ पर, और सेकंड वर्ड आपका जो दूसरा शब्द है, अर्थ जो है वो हम यहाँ लिखेंगे क्षितिज। क्षितिज। ठीक है, तो इस तरह से हम आया बसंत पाठ एक के शब्दार्थ लिखेंगे। आज से आप अपनी कॉपी में लिखने का कार्य शुरू कर दें। ठीक है, और सबसे पहले कॉपी के पहले पेज को छोड़ना है आपके नेम क्लास सेक्शन के लिए, और दूसरे पेज पर आपको क्या करना है, शब्दार्थ को लिखना शुरू कर देना है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगी कि आपको आगे क्या लिखना है। तो आज का आपका होमवर्क है, आपको दो लाइन की कॉपी में पाठ एक आया बसंत के शब्दार्थ लिखने हैं। आपको दो लाइन की फेयर कॉपी बनानी है और उसमें सबसे पहले आपको क्या लिखना है, ये शब्दार्थ लिखना है। यही आपका होमवर्क है।